आपको मैं बताने जा रहा हूँ बेकिंग सोडा और निम्बू के रस को चेहरे पर लगाने से क्या होता है जानिये फ्रेंड्स इस जानकारी को बताने से पहले ये मैं आपको बता दू कि अगर हमारे यूटूब चैनल लोटस एरवेद इडिया को अगर सब्सक्राइब नहीं किया हो फ्रेंड्स तो प्लीज सब्सक्राइब कर ले क्यूंकि हम इसे चैनल के माध्यम से ओज़्दियों की वो सारी जानकारियां लेकर आते हैं जिन्हें आप इस्तमाल कर अपने जीवन में स्वस्त रह सकते हैं जी हाँ अगर ब्यूटी टिप्स की बात करें तो सबसे पहले बात आती है चेहरे की सुन्दर्दा की औरतों के साथ-साथ मर्दों को भी अपने फेस की चिंता होती है ऐसे में वह बजारू प्रोडक्ट का इस्तमाल करते हैं क्या आप जानते हैं बिना किसी क्रीम या पाउडर के इस्तमाल किये बिना भी चेहरे को सुन्दर बनाया जा सकता है जी हाँ चमकते चेहरे के लिए हम कई तरह के कॉस्मेटिक का इस्तमाल करते हैं फेशियल, फेस पैक, फेस मास्क, पील आफ, स्क्रब से लेकर घरेलू उपचार तक अजमाते हैं इन उपायों से हमेशा चेहरा चमके या ना चमके लेकिन कई बार रियक्षन जरूर हो जाता है अलग होती है, आज हम आपके लिए चेहरे को चार चान लगाने वाला नुस्खा लेकर आया है इसमें इस्तमाल होने वाली आसदी आपको अपने घर पर ही आसानी से मिल जाएगी जी हाँ, तो आईए जानते हैं फ्रेंड्स इस आसदी के बारे में इसके लिए आपको दो समागरियों की चोरत पड़ेगी पहला, दो चम्मच बेकिंग सोडा और एक छोटी चम्मच निम्बु का रस जी हाँ, अब इसके वीधी के बारे में आपको बता रहा हूँ दोनों आसदियों को अच्छी तरह मिक्स कर ले जब यह दोनों आसदी अच्छी तरह से मिक्स हो जाए तो इस मास्क को अच्छी तरह से अपने चेहरे पर अपलाई करे और 20 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दे जिहां अगर आपको अपने चेहरे पर जलन महसूस हो तो आप अपने चेहरे को 20 मिनट से पहले भी धो सकते हैं जब यह सुख जाये तो मुह को ठंडे पानी से धोले जिहां हफ्ते में एक बार ऐसा करने से आपको लाब होगा तो यह थे दोस्तों बेकिंग सोडा और निम्बू के रस को चेहरे पर लगाने से क्या होता है जानिए अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक और शेयर करना ना भूले और सब्सक्राइब करना ना भूले क्यूंकि फ्रेंड्स मैं आपको इसी चैनल के माध्यम से आपके हेल्थ से समंदित वो सारी जानकारिया लेकर आता हूँ जिसे आप यूज कर अपना इलाज खुद कर सकते हैं और इसका भरपूर लाब उठा सकते हैं दोस्तों फ्रेंड्स आप अपना बहुमुल्य सुझाओ हमें कमेंट बॉक्स में लिकर भेज सकते हैं दोस्तों और साथ साथ बीमारियों से समंदित सवाल भी हमसे पुछ सकते हैं हम उसका जवाब जरूर देंगे तो स्वास्त रहिए खुछ रहिए धन्यवाद थेंके दोस्तों करेंगे पर भी में करेंगे